तो नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संदीप। दोस्तों हाजिर हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज एक बहुत ही हैरानगी भरे सवाल का मैं खुलासा करने वाला हूँ, उसका मैं उत्तर देने वाला हूँ। तो अक्सर मेरे सामने ये सवाल आता है कि जो आजकल की लड़कियाँ हैं वो बड़े पेनिस साइज़ को ज़्यादा पसंद करती हैं, यानी कि सात से आठ इंच के पेनिस साइज़ को ज़्यादा पसंद करती हैं। बहुत सारे मेरे भाइयों ने ये बात मुझे कही और बहुत सारे भाइयों ने ये मेरे से सवाल पूछा। तो दोस्तों ये बिल्कुल एक बेवकूफ़ बनाने वाली बात है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। दोस्तों आम तौर पे लड़कियों को पता भी नहीं होता है कि पेनिस साइज़ कितना होता है, ये दोस्तों रियलिटी है। तो आम तौर पे लड़कियों को ये पता भी नहीं होता कि पेनिस का साइज़ होता कितना है। तो ये ज़्यादातर दोस्तों जो वेरशा टाइप की होती हैं लड़कियां, कॉल गर्ल, तो उनके सामने ये टॉपिक मायने रखता है, तो वो इस चीज़ को ज़्यादा जानती है और वो इस इस तरीके की बातें कहती हैं। बाकी आम तौर पे जो लड़कियां हैं उन्हें इस चीज़ का पता भी नहीं होता है, ठीक है। और जो दोस्तों नॉर्मल साइज़ है वो छः इंच तक अच्छा है, छः से अगर सात इंच या आठ इंच होता है तो वो लेडीज़ के लिए दिक्कत वाली चीज़ हो जाती है, उससे लेडीज़ को मज़ा नहीं आता, बल्कि उससे लेडीज़ को दिक्कत होती है। हालांकि सात इंच तक तो चलो मैनेज हो ही जाता है, मगर जब इससे ऊपर की बात आती है तो वो लड़कियों के लिए, औरतों के लिए दर्ददायक चीज़ होती है, वो उन्हें मज़ा नहीं देती, वो उन्हें दर्द ही देती है, तकलीफ़ देती है। तो ये दोस्तों वहम आप दिल में से निकाल दें और आइंदा ऐसा क्वेश्चन आप ना किया करें। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी समझ आ गई होगी और अच्छी भी लगी होगी। और दोस्तों बाकी रही बात छोटे पेनिस साइज़ की, हाँ अगर तीन चार इंच का पेनिस साइज़ है आपका तो आप उसे बढ़ाने की कोशिश करें, आप कोई अच्छा सा तिला यूज करें तो आपका थोड़ा बहुत साइज़ बढ़ जाएगा, आधा इंच एक इंच तक साइज़ बढ़ जाएगा। तो ये दोस्तों काफ़ी है, क्योंकि ज़्यादा मायने रखता है आपका स्टेमिना, आपकी रुकावट, आपकी टाइमिंग। टाइमिंग सबसे ज़्यादा मायने रखती है और उसके साथ ही मायने रखती है पेनिस की मजबूती। अब दोस्तों मान लो आप किसी बंदे के पास आठ इंच या दस इंच का पेनिस है, ठीक, उसमें ठीक से तनाव नहीं आता, टाइमिंग अच्छी नहीं है, तो वो तो व्यर्थ है, वो चीज़ हमारे किसी काम की नहीं, वो तो फेंक दो, वो चीज़ है। तो उसी तरीके से अगर आपका पेनिस साइज चार पाँच इंच का है या छः इंच का है, उसमें अच्छा तनाव आता है और टाइमिंग भी अच्छी है, तो वो तो बल्ले बल्ले करवा देने वाली चीज़ है। तो दोस्तों इस तरीके की ऊटपटांग बातों पे आप भरोसा ना किया करें और इन चीज़ों में ना उलझें। सबसे ज़्यादा मायने रखती है टाइमिंग और तनाव, बस ये अच्छा होना चाहिए, बाकी ज़्यादा लेना देना नहीं होता साइज़ का। अगर चार पाँच इंच का पेनिस है तो बहुत है, बहुत, जिसे कहते हैं बहुत, बस टाइमिंग और तनाव होना चाहिए। तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।